बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका होस्ट Syed Akash Bukhari, Akash Info Tech में खुशामदीद। कल हमने एक वीडियो अपलोड की जिसमें हमने डिस्कस किया what is freelancing और freelancing business benefits and ideas पे हमने डिस्कशन की। उम्मीद है कि वो आपको काफ़ी अच्छी लगी होगी। आज हम डिस्कस करेंगे कि अगर हम एक Freelancer बनना चाहते हैं, हम अपनी profile सेट करते हैं, तो हमारी profile में कौन सी ऐसी चीज़ें अट्रैक्टिव हैं जिनको हम शो करवा के Consumer की तवज्जो का मरकज़ बन सकते हैं। तो उन पॉइंट्स को हम आज डिस्कस करते हैं कि अगर हम एक freelancing अपनी profile बनाते हैं, Freelancer के तौर पे अपनी एक profile जो बना लेते हैं, तो उसमें कौन से ऐसे पॉइंट हैं। सबसे पहला इंपॉर्टेंट पॉइंट मैग्नेटिक हेडलाइन। अगर हम डिस्कस करें कि आम तौर पे अगर देखा जाए, जैसे Whatsapp स्टेटस होते हैं या आप एफबी पे देखते हैं, तो आपका एक स्टेटस अबाउट लिखते हैं जो कि तमाम जितने भी फ्रेंड्स हैं, नॉन फ्रेंड्स हैं, आपकी मर्जी है जिसको दिखाना चाहें, तो वो देखते हैं कि यार इस शख्स के क्या आइडियाज़ हैं। अपनी एक अच्छी हेडलाइन लाजमी रखें। उसके अलावा जो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है वो ये होता है, first impression is the last impression. आपने जो पहला काम पकड़ना है, अगर आपका काम अच्छा लगता है लोगों को तो वो आपको अच्छी रैंकिंग देते हैं, अच्छी रेटिंग देते हैं, उसकी वजह से आपकी मार्केट में डिमांड बढ़ती है। तो कोशिश करें अगर आप Freelancer के तौर पे काम करना चाहते हैं तो अपनी उन स्किल्स पे काम करें जिस पे आपको मुकम्मल तौर पे ग्रिप हासिल है। आपकी पर्सनैलिटी एक ब्रांड होनी चाहिए। किस तरह से? अगर आप अपनी profile पिक अपलोड करते हैं वो अट्रैक्टिव होनी चाहिए। आपकी जो नेम, आपका जो डिस्क्रिप्शन होनी चाहिए वो टू मच अट्रैक्टिव होनी चाहिए कि वो Consumer को अट्रैक्ट कर दे अपनी तरफ, कि Consumer नहीं भी आना चाहता वो धक्के से आ जाए। तो ये आपकी एक पर्सनैलिटी की डेवलपमेंट होनी चाहिए, पर्सनैलिटी अट्रैक्टिवनेस होनी चाहिए। आपकी पर्सनैलिटी में इस कदर अट्रैक्टिवनेस होनी चाहिए आपकी डिस्क्रिप्शन में कि Consumer आपकी profile देखते साथ आपके साथ कॉन्टैक्ट लाजमी करे। अब वो पॉइंट डिस्कस करते हैं कि जिसके मुताबिक आप Freelancer बनते हैं या अच्छा Freelancer बन बनकर earning करते हैं। तो आपके पास सबसे पहले आपको ये अपने आप में तलाश करना पड़ेगा कि आपको कौन सी चीज़ अच्छी लगती है, आपका इंटरेस्ट किस चीज़ में है, आप कौन सा काम करते हुए अच्छा महसूस करते हैं, इंजॉय करते हैं, काम को काम समझ के नहीं बल्कि शौक समझ के, खेल समझ के करते हैं। अक्सर लोग काम को बर्डन समझ के करते हैं, इसलिए स्किल्स होने के बावजूद उसको अच्छा नहीं कर पाते। फिर अगला पॉइंट आता है आपकी स्किल किस चीज़ में, आपको कौन सा काम आता है, किस काम में आपकी महारत है, अगर वो काम करें तो आप उसमें अच्छा अर्न कर सकते हैं। फिर आप अपनी वहाँ पे profile में स्किल्स दें, जितनी स्किल्स आपकी हैं वहाँ पे आप अपनी स्किल्स को जो है वो डिफाइन करें। उसके बाद अपनी क्वालिफिकेशन को बताएं कि आपकी क्या क्वालिफिकेशन है। उसके बाद जो है अपनी जो है स्किल्स के साथ साथ सर्टिफिकेट्स वगैरह के मुतालिक बताएं, आपकी जो अकम्पलिशमेंट है उसके मुतालिक आप डिफाइन करें। फिर अगला इंपॉर्टेंट पॉइंट के कौन से प्रोजेक्ट्स पे आप काम कर चुके हैं या किन प्रोजेक्ट पे आप काम कर चुके हैं उनके मुतालिक आप डिफाइन करें। फिर एक ऐसा पॉइंट होता है कि जो हर एक शख्स पढ़ना पसंद करता है, एक इंपॉर्टेंट पॉइंट जिसको पढ़ के Consumer आपकी तरफ अट्रैक्ट होता है वो ये है, tell reason why me, just only me, कि सिर्फ आप मेरे साथ कांटेक्ट करो, क्यों, आपने ऐसी क्या क्वालिटीज रखी हैं कि कोई भी Consumer आपकी profile ओपन करे और आपके साथ कांटेक्ट करके आपके साथ एग्रीमेंट कर ले। कौन सी ऐसी क्वालिटीज हैं, रीजंस बताएं उसे कि आप क्या कुछ कर सकते हैं, आप में क्या क्वालिटीज हैं, क्या स्किल्स हैं, आपने जो काम किया हुआ है उस काम को आप डिफाइन करें, उस काम को आप कैसे डिफाइन कर सकते हैं। उस काम को आप डिफाइन करने के लिए आप अपने प्रोजेक्ट्स, अपनी सर्विसेज दिखा सकते हैं, आप अपने सोशल प्रूफ दें अपने क्लाइंट को, साथ में अपने प्रीवियस क्लाइंट का जो आपने डाटा काम किया हुआ है वो उसे दिखाएं, या फॉर एग्जांपल अगर आपने लोगो बनाया है लोगो दिखाएं, आपने कोई और चीज़ डिज़ाइन किया है वो दिखाएं, ताकि आपका जो Consumer है उसका एतमाद मज़ीद पुख्ता हो जाए और वो आपको क्लिक कर ले। उसके बाद सिर्फ इतना ही नहीं, उसको ये दिखाएं ये मैंने पिछले Consumer का, कस्टमर का काम किया, पिछले क्लाइंट ने मुझे ये रैंकिंग दी, उसने ये फीडबैक दिया, वो अच्छा फीडबैक भी उसे दिखाएं ताकि वो खुश होके आप पे ट्रस्ट करे और आपको अपना काम दे दे करने के लिए, ताकि आप earning कर सकें। इतना काम करने के बाद अपना पेपाल पे अकाउंट लाजमी रखें ताकि जहां से आप जो है वो अपने जि-, जितनी भी आपके डॉलर्स आते हैं, earning होती है, उसको आप निकलवा सकें। फिर इंपॉर्टेंट पॉइंट सबसे एंड पे, इसके अलावा अपने जो है वो कॉन्टैक्ट एड्रेस और मेल एड्रेस लाजमी वहां पे रखें ताकि कोई भी Consumer आपसे राब्ता करना चाहता है वो डायरेक्टली आपके साथ कम्युनिकेट कर सके। तो ये थे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो कि आपके profile को अट्रैक्टिव बना सकते हैं ताकि आपका जो है वो अच्छा रेवेन्यू जनरेट हो सके। ये वीडियो बनाने का मकसद इसलिए था कि बहुत सारे दोस्तों के मैसेज आए कि यार हम तो ऑलरेडी freelancing कर रहे हैं लेकिन हमें काम नहीं आ रहा, हमने fiverr पे अकाउंट बना लिया, हमने बाकी वेबसाइट्स पे अकाउंट बनाया है लेकिन हमें काम नहीं आ रहा। तो फ्रेंड्स इन बातों पे अमल करें और इंशाल्लाह आपको earning होनी स्टार्ट हो जाएगी, आपको काम आना शुरू हो जाएगा। उम्मीद है कि आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और हमारे इस चैनल Akash Info Tech को सब्सक्राइब करके साथ मौजूद बेल आइकन को लाजमी क्लिक करें ताकि हमारी इस तरह के मजीद मालूमाती और टेक्नोलॉजी से रिलेटेड वीडियोस आप तक बर वक्त और बासानी पहुंच सकें। अगली वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।